नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 5 अप्रैल 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। डिस्कशन से पहले आप Telegram चैनल हमारा जरूर ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर आपको यूपीएससी से रिलेटेड सारे मटेरियल, सारे अपडेट मिल जाएंगे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला जो हमारा आर्टिकल है वो किचाथू आइलैंड से संबंधित है। काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और इस पर डेफिनेटली क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ में है। इश्यू क्या है इसका हम डिटेल से एक वीडियो बनाएंगे, उसमें देखेंगे सेपरेट वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए इसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे। चलते हैं हमारे पहले आर्टिकल की ओर। पहला जो हमारा आर्टिकल है वाइकोम सत्याग्रह से संबंधित है। सबसे पहले न्यूज़ में क्यों काफ़ी ज़्यादा ये चीज़ है ना इंपॉर्टेंट हो जाती है। जब किसी भी टॉपिक को है ना, या तो हंड्रेड ईयर है, फिफ्टी ईयर है, ट्वेंटी फाइव ईयर है, सेवेंटी फाइव ईयर है, ऐसे कंप्लीट होते हैं ना, तो वो यूपीएससी के फेवरेट टॉपिक बन जाते हैं। यूपीएससी डेफिनेटली क्वेश्चन पूछती है। तो ये बात करें वाइकोम सत्याग्रह की, इसको सौ साल पूरे हो चुके हैं। वाइकोम सत्याग्रह को सौ साल पूरे हो चुके हैं, इसलिए ये न्यूज़ में। तो न्यूज़ तो हमारे लिए ये खास नहीं है कि कितने साल पूरे हुए, इसलिए खास है कि सौ साल पूरे हुए, मतलब यूपीएससी क्वेश्चन डेफिनेटली पूछेगा। वाइकोम सत्याग्रह के बारे में डिटेल से देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वाइकोम है क्या। वाइकोम एक जगह है। कहाँ पर है ये जगह? ये जगह आज के केरल राज्य में, आज का जो केरल स्टेट है वहां पर एक जगह है वाइकोम, जो कि वायनाड के पास में। तो अब इसके बारे में बात करें, ये उस टाइम में था त्रावणकोर, एक किंगडम था, त्रावणकोर राज्य था, वहां का ये हिस्सा था, त्रावणकोर का हिस्सा था वाइकोम। तो पहले आज का केरल है, उस टाइम ये त्रावणकोर था, वहां का एक जगह थी वाइकोम। अब ये हुआ क्यों था, इसका बैकग्राउंड देख लेते हैं एक बार डिटेल से इसको देखेंगे। एक वाइकोम में एक मंदिर है, भगवान शिव का मंदिर है, भगवान शिव का एक मंदिर है। यहाँ पे क्या होता, टेम्पल एंट्री बैन थी। उस टाइम में एक कॉन्सेप्ट हुआ करता था पोल्यूटेड कास्ट। हकीकत में ऐसा कुछ नहीं होता है, बट उस टाइम एक कॉन्सेप्ट था सोसाइटी में। पोल्यूटेड कास्ट का मतलब होता है समाज में दो कास्ट होती है, एक upper caste according to society, real में ऐसा कुछ नहीं होता है, अपर लोअर कास्ट जैसा कुछ नहीं है, सोसाइटी के अकॉर्डिंग एक अपर कास्ट एक लोअर कास्ट। अपर कास्ट के अकॉर्डिंग हम प्योर है, ये प्योर नहीं है। अब ये प्योर नहीं है तो इनको मंदिर में एंट्री है, टेम्पल में एंट्री है, प्रवेश है वो बैन है इनका, मतलब इनका जो मंदिर में प्रवेश वगैरह है वो बैन है। किनका बैन है? लोअर कास्ट का। किनके अकॉर्डिंग? अपर कास्ट के अकॉर्डिंग। त्रावणकोर में राजा था, राजा का नाम क्या था? राजा का नाम था राजवर्मा, ये राजा का नाम था। इन्होंने ये सब यहाँ पे मंदिर एंट्री वगैरह बैन कर रखी थी। अब क्या हुआ, यहाँ पे कास्ट थी, कास्ट का नाम था क्या? एजावा कास्ट। ये काफी पढ़ी लिखी एजुकेटेड कास्ट थी। अगर कोई व्यक्ति पढ़ लिख लेता है ना, देखो आप समाज में पढ़ोगे तो आपको इज्जत भी चाहिए, मतलब आप पढ़ लिखे, आपके पास नॉलेज है, एजुकेशन है, तो आपको समाज में इज्जत चाहिए। उस टाइम में हिंदू रिलीजन में, हिंदू धर्म में अपर और लोअर कास्ट का कॉन्सेप्ट चलता था। इनके साथ में काफ़ी प्रताड़ना होती थी। वो प्रताड़ना है, आपको मंदिर में एंट्री नहीं मिलेगी तो ये तो गलती है ना, समाज में इनके साथ भेदभाव होता था।
तो यहाँ पर ईसाई जो मिशनरीज थे ना, इनको छूट दे दी कि आप जाओ अपना मिशन पूरा करो। इनका मिशन क्या था? धर्म परिवर्तन करवाना। ये यहाँ पर आए, इन्होंने लालच दी कि देखो आप हिंदू धर्म में तो आपको अपर लोअर कास्ट जैसा सिस्टम है, आपको पूरी इज्जत नहीं मिलती, सम्मान नहीं मिलती, तो आप है ना धर्म चेंज कर दो। तो एजावा जो भी उस टाइम में जो लोअर कास्ट थी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा उनका धर्म परिवर्तन हुआ, एक धर्म से ईसाई धर्म में परिवर्तित हो गए, मतलब हिंदू धर्म से ईसाई धर्म में वो परिवर्तित हो गए। ये देखने को मिला एजावा कास्ट और जो भी लोअर कास्ट थी उनमें। अब इन्होंने क्या किया, एक तो एजुकेशन मिल रही है, ठीक है, एक ईसाई सपोर्ट मिल रहा है, साथ ही साथ में जो किंग थे ना इन्होंने क्या कर दिया, काफ़ी ओपन सोसाइटी, काफ़ी प्रोग्रेसिव रिफॉर्म लिए। प्रोग्रेसिव रिफॉर्म क्या थी, इन्होंने एजुकेशन को प्रमोट किया। ये एजुकेशन हर कास्ट के लिए थी, चाहे वो अपर कास्ट हो चाहे लोअर कास्ट को, हर किसी को प्रोग्रेसिव रिफॉर्म के तहत एजुकेशन दी गई। अब एजुकेटेड होगा ना कोई भी व्यक्ति तो वो रेस्पेक्ट ले जाएगा। तो इन्होंने अब है ना धीरे धीरे उनको लगा कि हमारी भी टेम्पल में एंट्री होनी चाहिए, तो इन्होंने आंदोलन कर दिया कि हमारी टेम्पल एंट्री होनी चाहिए। तो चौबीस मतलब तीस मार्च उन्नीस सौ चौबीस को, तीस मार्च उन्नीस सौ चौबीस को वाइकोम सत्याग्रह की शुरुआत हो गई। वाइकोम जगह थी, वहां पर सत्याग्रह शुरू हुआ था। ये जो सत्याग्रह था ना गांधीवादी आइडिया में था। गांधीवादी मतलब अहिंसक था, इसमें हिंसा नहीं होती, अहिंसक ये आंदोलन था। यहाँ पे कोई हिंसा वगैरह नहीं, शांतिपूर्ण तरीके से किया गया था। इसमें क्या किया गया था, मंदिर के चारों ओर को जाने वाले रास्ते थे, वहां पे बैरिकेड वगैरह लगे गए थे, यहाँ पर ये बैठ गए, आंदोलन करने लगे। धीरे धीरे क्या हुआ, धीरे धीरे आंदोलन प्रचारित हो गया था। यहाँ पे इनके लीडर थे, इन लीडर का नाम क्या था, टी माधवन, ये काफ़ी फेमस लीडर थी। इन्होंने इसको सपोर्ट किया और आगे बढ़ी। ये धीरे धीरे गांधी जी से मिले, मतलब इन्होंने आंदोलन तो किया, उसके बाद में ये गांधी जी से मिले और गांधी जी को भी अपने आंदोलन के बारे में बताया किस प्रकार से भेदभाव हो रहा है। गांधी जी भी इस आंदोलन में आए, इनका सपोर्ट भी किया। फिर कुछ और लीडर जैसे कि पेरियार, इन्होंने इसका सपोर्ट किया, और सी गोपालाचारी, इन्होंने भी इसको सपोर्ट किया, गोपालाचारी इन्होंने भी सपोर्ट किया। तो ये आंदोलन काफ़ी फेमस हो गया। अब पेरियार को गिरफ्तार कर लिया तो और भी आंदोलन आगे भड़क गया, ये कंटिन्यू चलता रहा। धीरे धीरे क्या हुआ, त्रावणकोर जो राजा थे इनकी मृत्यु हो गई, इनकी डेथ हो गई। नई जो रानी थी ना उन्होंने पूरा अपना जो शासनकाल था वो संभाला, मतलब पूरा राजवंश था वो किसने संभाला, इन रानी ने संभाला। अब रानी है ना, गांधी जी ने रानी और जो ये आंदोलन कर रहे थे इन दोनों के मध्य समझौता करवाया और फाइनली जो मंदिर में एंट्री थी उसको लीगल कर दिया, मतलब आप मंदिर में प्रवेश कर सकते हो। मंदिर में प्रवेश के लिए चार रास्ते थे, तो तीन को इन्होंने गांधी जी ने अलाउ करवा दिया कि तीन रास्तों से के थ्रू कोई भी लोअर कास्ट का व्यक्ति है वो मंदिर में एंट्री कर सकता है। एक जो रास्ता था वो अपर कास्ट के लिए, ब्राह्मण्स के लिए फिर भी रखा गया था। तीन रास्ते तो लोअर कास्ट के लिए स्टार्ट कर दिए गए। तो ये पूरा इसकी बैकग्राउंड था, इस प्रकार से ये आंदोलन चला। फाइनली गांधी जी ने इंटरवीन की, ये आंदोलन शांत हो गया और कुछ टाइम बाद में इस आंदोलन को वापस ले लिया गया।
तो ये देख लो, सौ साल पूरे हुए। तीस मार्च उन्नीस सौ चौबीस को ये आंदोलन शुरू हुआ था। काफ़ी अहिंसक आंदोलन था, मतलब इसमें कोई भी हिंसा वगैरह सहारा नहीं लिया गया था। क्यों शुरू हुआ था? मंदिर में प्रवेश के लिए शुरू हुआ था। सुधारों में किसी किसी भी प्रकार से जो सुधार होने चाहिए इनकी सोसाइटी में काफ़ी जो रिफॉर्म की आवश्यकता थी, क्योंकि इनके साथ भेदभाव होता था, इसलिए शुरू किया गया था। और जो भी सामंती रीति रिवाज वगैरह से वहाँ पे सोसाइटी थी उसमें सुधार करने के लिए शुरू किया गया था। कास्ट में एक सिस्टम देख लिया हमने, प्रदूषित कास्ट। प्रदूषित कास्ट का मतलब होता है अपर कास्ट है वो शुद्ध है और जो लोअर कास्ट है अशुद्ध है, अकॉर्डिंग टू सोसाइटी। रियल में ऐसा कुछ नहीं होता, बार बार ये ध्यान रख बात को, ठीक है। फिर उन्नीसवीं शताब्दी से कंटिन्यू चलता रहा। फिर ईसाई मिशनरी जी ने एंट्री की और उन्होंने कहा कि आप है ना धर्म धर्मांतरित हो गए, मतलब धर्म चेंज कर लो, ईसाई कन्वर्ट हो जाओ। तो काफ़ी लोग ईसाई में कन्वर्ट भी हुआ, काफ़ी लोग ईसाई में कन्वर्ट भी हुए। फिर राजा जो रामवर्मन थे उन्होंने ऐसी प्रोग्रेसिव मतलब प्रगतिशील सुधार भी लिए। उससे क्या हुआ, उससे यही हुआ कि लोग एजुकेटेड हुए, तो उन्होंने डिमांड करी कि हमारे राइट का जो हनन हो रहा है वो गलत है। फिर ये धीरे धीरे आंदोलन चलता रहा और बाद में गांधी जी ने इन्वर्ट किए। ये देखो इतने सारे लोग थे, उस तो इस इस प्रकार का भेदभाव हो रहा था। फिर ये टी माधवन जो राजा थे उनका एक अखबार था, अखबार का नाम याद रखना, अखबार का नाम था देश भीमानी। ये संपादक किसका था? टी माधव का था। टी माधव इसके संपादक थे। तो ये चीज़ याद रखना, देश भीमानी किससे संबंधित था? देश भीमानी ये टी माधवन से संबंधित था। गांधी जी आए दो उन्नीस सौ बीस में, गांधी जी भी इसमें एंट्री ली और धीरे धीरे आंदोलन को शांत करने की कोशिश की गई। गांधी जी ने इनका काफ़ी बड़े बढ़ बढ़ कर समर्थन किया था। फिर उन्नीस सौ तेईस में काकीनाडा में एक कांग्रेस का जो सत्र होता था ना, कांग्रेस हर साल अपना अलग अलग सेशन करती थी अलग अलग राज्यों में अलग अलग जगहों पर। तो उन्नीस सौ तेईस में ये कहाँ हुआ था? काकीनाडा में हुआ था। तो इस दौरान जो कांग्रेस की समिति थी उसने भी इस मुद्दे को उठाया और इस मुद्दे से संबंधित एक प्रस्ताव भी पारित किया गया था, भाई इस प्रकार का मुद्दा नहीं होना चाहिए। तो इसका मेन मुद्दा था शिव मंदिर में एंट्री। तो बाद में इनको फाइनली एंट्री मिल गई और कुछ टाइम के बाद में राजा की डेथ हो गई। देखो राजा की डेथ हो गई और उसके बाद में जो रानी थी लक्ष्मीबाई, उन्होंने जो ये देखो रानी सेतु लक्ष्मी, इन्होंने कैदियों को रिहा कर दिया, रिहा कर दिया और मंदिर में जो एंट्री थी उसमें गांधी जी ने इनके बीच में वो करवा दी, समझौता करवा दिया और फाइनल में इनको मंदिर एंट्री मिल गई। तो इस प्रकार से ये जो पूरा वाइकोम सत्याग्रह था तेईस नवंबर उन्नीस सौ पच्चीस को वापस ले लिया गया और इसको एंड कर दिया गया। और इसकी अब है ना ये तो सारी चीज़ें देख ली, अब है ना इस मंदिर की बाद में देख लेते हैं लेगेसी क्या है, इसके बाद में क्या देखने को मिला। ये तो नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है पाँच अप्रैल दो हज़ार चौबीस। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। डिस्कशन से पहले Telegram चैनल आप जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि आपको यूपीएससी से रिलेटेड जो भी मैटर मटेरियल है, जो भी अपडेट है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है पाँच अप्रैल दो हज़ार चौबीस। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। डिस्कशन से पहले हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, यूपीएससी से रिलेटेड सारे अपडेट आपको मिल जाएंगे, सारा मटेरियल रिसोर्सेज वगैरह है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला जो हमारा आर्टिकल है किचाथिवु आइलैंड के बारे में ये मुद्दा काफ़ी चर्चा में है और यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक है, because की जो मुद्दा चर्चा में होता है, एक तो प्लेस एंड न्यूज़ में है और मुद्दा चर्चा में, तो यूपीएससी डेफिनेटली क्वेश्चन पूछ सकती है। तो इसके लिए हम एक है ना अलग से video बना देंगे, क्योंकि ये काफ़ी लंबा हो जाएगा video, इसको काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं हमारे पहले आर्टिकल की ओर। पहला हमारा आर्टिकल है वाइकोम सत्याग्रह के बारे में। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इससे सौ साल पूरे हो चुके हैं। चौबीस मार्च उन्नीस सौ सॉरी तीस मार्च उन्नीस सौ चौबीस को ये स्टार्ट हुआ था, इसलिए अभी इसे सौ साल पूरे हो चुके हैं, इसलिए न्यूज़ में। जब किसी टॉपिक को है ना, ऐसा कोई टॉपिक आप पढ़ रहे हो उसको सौ साल पूरे हो रहे हैं, सेवेंटी फाइव ईयर हो रहे हैं, ट्वेंटी फाइव है, फिफ्टी ईयर है, ऐसे कंप्लीट हो रहे हैं, तो वो यूपीएससी के लिए फेवरेट बन जाता है। यूपीएससी उस पर डेफिनेटली क्वेश्चन पूछती है, तो इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है। तो चलिए इसको एक डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वाइकोम सत्याग्रह। वाइकोम क्या है? वाइकोम एक जगह है। कहाँ पर ये जगह? वाइकोम आज के केरल में है। आज का जो केरल राज्य है वहाँ पर एक जगह है, उसका नाम है केरल वाइकोम। ये उस टाइम में त्रावणकोर राज राज था ना, वहाँ पर त्रावणकोर किंगडम था, उसका पार्ट था, ठीक है। त्रावणकोर में राजा कौन थे? राजा का नाम था वर्मा जी, राम वर्मा राजा थे उस टाइम में। राम वर्मा यहाँ के किंग थे, ठीक है। यहाँ पे सोसाइटी थी एक अपर कास्ट एक लोअर कास्ट। ये रियल में ऐसा कुछ नहीं होता, upper caste lower caste, according to society इस टाइप से दो प्रकार से डिवाइड थी, एक अपर कास्ट में डिवाइड थी, एक लोअर कास्ट में डिवाइड थी। अब एक कॉन्सेप्ट होता है, आपने सोसाइटी में देखा हो तो एक कॉन्सेप्ट होता है पॉल्यूटेड कास्ट का। पॉल्यूटेड कास्ट का कॉन्सेप्ट क्या होता है? तो इसके अकॉर्डिंग जो अपर कास्ट है ना वो प्योर है और जो लोअर कास्ट है वो प्योर नहीं है। ये किसके अकॉर्डिंग? सोसाइटी के अकॉर्डिंग। हकीकत में ऐसा कुछ नहीं होता है, ये ऐसा मानना था सोसाइटी का। तो जो अपर कास्ट प्योर है, लोअर कास्ट प्योर नहीं है, तो यहाँ पर एक मंदिर था भगवान शिव जी का। कहाँ पर? त्रावणकोर में भगवान शिव जी का मंदिर था, ठीक है। इसमें जो लोअर कास्ट है इनकी एंट्री बैन थी, ये यहाँ पर नहीं जा सकते थे। अपर कास्ट के लोग जा सकते थे, लोअर कास्ट के लोग जा नहीं सकते थे। ऐसी स्थिति उस टाइम में यहाँ पर देखने को मिलती थी। अब यहाँ पे एक कास्ट थी, कास्ट का नाम था एजावा कास्ट, ठीक है। ये काफी एजुकेटेड कास्ट थी, काफी पढ़ी लिखी कास्ट थी। एजुकेटेड क्यों थी? यहाँ पे क्या था, धीरे धीरे ईसाई मिशनरीज जाना स्टार्ट हो गई। ईसाई मिशनरीज थे ना, इनका टारगेट क्या था? इनका टारगेट था धर्मांतरण करवाना, धर्म परिवर्तन करवाना, जो हिंदू थी उनको ईसाई में कन्वर्ट करना। अब यहाँ पे जो एजावा कास्ट और भी जो लोअर कास्ट थी ना, लोअर कास्ट, इनको लालच दिया। क्या लालच दिया कि है ना, हिंदू धर्म में तो जातिवाद देखने को मिलता है, अपर एंड लोअर का रूल देखने को मिलता है, आपके साथ भेदभाव होता है, आप है ना ईसाई में परिवर्तित हो जाओ। इसके कारण कई लोअर कास्ट के लोग हैं वो ईसाई धर्म में परिवर्तित भी हो गए। ये तो सारी चीज देखने को मिली। साथ में जो राम वर्मा थे ना, है ना, इन्होंने काफी प्रोग्रेसिव रिफॉर्म लिए। क्या प्रोग्रेसिव रिफॉर्म ली? इन्होंने एजुकेशन को फ्री कर दिया, सबके लिए अलाउ कर दिया।
चाहे वो अपर कास्ट का हो चाहे लोअर कास्ट का हो, एजुकेशन ले सकता है। लोग है ना एजुकेटेड होंगे तो अपने राइट की डिमांड करेंगे, हमारे साथ गलत क्यों हो रहा है, हमारे साथ भेदभाव क्यों हुआ, इसके डिमांड करेंगे। तो इसी के थ्रू ये जो लोअर कास्ट के लोग थे इन्होंने भी डिमांड की, मतलब ऐसे कोई लोअर कास्ट नहीं होते, मैं बार बार बोलूँगा। तो लोअर कास्ट ने डिमांड की कि हमारे पास भी राइट होनी चाहिए, हमें भी मंदिर में एंट्री दो, हमारे साथ में जो छुआछूत होता है वो गलत है, इस प्रकार की जो भी हमारे साथ प्रताड़ना होती है वो गलत है, तो ये सारी बंद होनी चाहिए और मंदिर में एंट्री होनी चाहिए। इनका मेन मुद्दा तो मंदिर में ही था। तो ये भगवान शिव का मंदिर है, जाने के लिए चार रास्ते थे, ठीक है। अब धीरे धीरे मुद्दा था कि इन पे ये क्या किया इन्होंने आंदोलन के थ्रू, यहाँ पर बैठ गए, चार और जो रास्ते थे ना यहाँ पर बैठ गए, इनको जो आने के बंदी थी तो बैरिकेड पे जाके बैठ गए। ये जो आंदोलन थे अहिंसक था, इन्होंने गांधीवादी आंदोलन अपनाया था, ठीक है। गांधीवाद, गांधी जी जिस प्रकार से आंदोलन करते थे अहिंसक होता था, हिंसा नहीं करते थे, सत्याग्रह करते थे, इस प्रकार से ये आंदोलन चलता था। अब इस कास्ट में एक लीडर थे जिनका नाम था टी माधवन। टी माधवन काफी एजुकेटेड थे। तो टी माधवन जी मिले किससे? गांधी जी से। ये गांधी जी से मिले। इन्होंने गांधी जी से कहा कि हमारा जो मंदिर से, मंदिर की एंट्री से रिलेटेड आंदोलन चल रहा है, आप इसका सपोर्ट करो। गांधी जी ने सपोर्ट किया भी। इसलिए कांग-, कांग्रेस का 1923 में एक काकीनाडा में, कांग्रेस का हर साल अलग अलग जगह वो होता था सत्र, कांग्रेस अलग अलग जगह सेशंस करती थी। कांग्रेस ने 1923 में काकीनाडा में सत्र आयोजित किया। इस दौरान कांग्रेस ने एक प्रस्ताव भी पारित किया, ये जो मंदिर विरोधी आंदोलन है इसका एक प्रस्ताव भी पारित किया, तो कांग्रेस का भी इसको सपोर्ट मिल गया। फिर पेरियार है और सी राजगोपालाचारी जी है, इनका भी इसको सपोर्ट मिल गया। ये जो काफ़ी फेमस लीडर थे इनका भी इस आंदोलन को सपोर्ट मिल गया। पेरियार को तो गिरफ्तार भी कर लिया गया था। तो ये आंदोलन काफ़ी टाइम तक आगे बढ़ता रहा, धीरे धीरे आगे बढ़ता रहा। फिर क्या हुआ, जो त्रावणकोर के राजा थे इनकी हो गई मृत्यु, इनकी डेथ हो गई। नई जो मतलब राज संभाला वो संभाला रानी ने, रानी का नाम था लक्ष्मी, इन्होंने राज संभाला। अब इन्होंने राज संभालते क्या किया, इनके सामने मुद्दा था ही, तो ये जो आंदोलनकारी थे वो जा रहे थे मंदिर की ओर, तो रानी ने इनको लगा दिया, एंट्री पे बैन लगा दिया था, पहले से बैन था वैसे भी बैन लगा दिया। फिर गांधी जी ने रानी और ये जो है ना आंदोलनकारी, इन दोनों के मध्य का क्या समझौता करवा दिया कि ऐसे तो नहीं चलेगा, समझौता कर दो नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। तो समझौता कर दिया। समझौता क्या हुआ, ये जो मंदिर था उसके तीन रास्ते थे ना, तीन रास्तों में तो एंट्री को जो बैन था उसे हटवा दिया गया। तीन रास्तों के थ्रू जो भी लोअर कास्ट के लोग थे वो एंट्री कर सकते हैं मंदिर में। एक रास्ता था वो अभी भी अपर कास्ट के लिए खुला था। इससे जो ये जो आंदोलनकारी थी वो भी समर्थित होगी, इन्होंने वो भी एग्री कर गई कि ठीक है हमें मंजूर है, अगर तीन रास्ते भी मिल जाते हमारे लिए बेस्ट है। तो इन्होंने वो चीज़ एग्री कर ली। इस प्रकार से ये आंदोलन है वो एंड हो गया। अब इसके बारे में ये सारा लिखा हुआ है किस प्रकार से चला, जातिगत व्यवस्था थी पूरी, जो प्योर और अनप्योर का कॉन्सेप्ट था उन्नीसवीं शताब्दी में चलता रहा था, धीरे धीरे आगे बढ़ा। एजावा कम्युनिटी थी, नाम भी देख लिया हमने, जो टी माधवन नाम था, फिर गांधी जी ने भी एंट्री की, गांधी जी से काफ़ी प्रभावित भी थे ये। उन्नीस सौ तेईस में काकी काकीनाडा में कांग्रेस का जो सत्र आयोजित हुआ था तो कांग्रेस ने ऐसा प्रस्ताव भी पारित किया गया था, ठीक है, ये पूरा मुद्दा चलता रहा। फिर फाइनली है वो इस मंदिर जो ये आंदोलन था वाइकोम सत्याग्रह, तेईस नवंबर 1925 को, तेईस नवंबर 1925 को इस सत्याग्रह को वापस ले लिया गया, इसका एंड हो गया। और जो महाराजा थे इन्होंने नाइनटीन थर्टी सिक्स, उन्नीस सौ छत्तीस में एक प्रस्ताव पारित किया, एक जो उद्घोषणा थी उस पर हस्ताक्षर किए और इन्होंने कहा जो भी मंदिर पे बैन के लिए जो भी जहाँ पर मंदिरों में एंट्री बैन है उसे हटा दिया गया, मतलब इसके बाद में मंदिरों पे जो एंट्री थी वो सबके लिए खोल दिया गया। तो ये तो पूरा आंदोलन के बारे में थे। अब इसके बारे में देखते हैं कि इसका फायदा क्या हुआ, इसकी लेगेसी क्या है, इतना इंपॉर्टेंस है क्यों, क्योंकि तब तक है ना कोई इस प्रकार से आंदोलन करता नहीं था, मंदिर एंट्री हो या किसी भी लिए हो, लोअर कास्ट है कोई लोग आगे नहीं आते थे। तो ये उसके बाद में ना लोअर कास्ट लोगों ने, मतलब लोअर कास्ट के जो भी लोग थे उन्होंने अपने हक के लिए आवाज़ उठानी स्टार्ट कर दी। उन्होंने इस आंदोलन को काफ़ी शांतिपूर्ण देखने को मिला था, किसी भी स्थिति में इन्होंने अहिंसा को, हिंसा को नहीं अपनाया, काफ़ी हद तक ये जो आंदोलन था अहिंसक था। यहाँ पर यहाँ पर एकता को देखने को मिली थी। इतने दबाव के बावजूद भी इस आंदोलन को वापस नहीं लिया गया था। जातिगत एकता भी देखने को मिली थी, अलग अलग रीजन के लोग आए, अलग अलग कास्ट के लोग आए, अपर कास्ट के लोगों ने भी इसका सपोर्ट किया, लोअर कास्ट के लोगों ने भी इसका सपोर्ट किया। तो इसका जो है ना पूरे देश में इसका असर देखने को मिला। उसके बाद में एक लहर देखने को मिली जो मंदिर एंट्री से संबंधित थी, छुआछूत के खिलाफ थी, इस प्रकार की एक लहर देखने को मिली थी। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था वाइकोम सत्याग्रह से संबंधित, काफी अच्छा आर्टिकल था, तो ये हमने डिटेल से देख लिया। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो न्यूक्लियर एनर्जी समिट के बारे में। सबसे पहले ये न्यूज में क्यों है? न्यूज में इसलिए है कि न्यूक्लियर एनर्जी समिट है वो अभी आयोजित हुआ है। कहाँ ये आयोजित हुआ था? ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स बेल्जियम में ये आयोजित हुआ है। तो ये चीज याद रखना, ब्रुसेल्स बेल्जियम में आयोजित हुआ है न्यूक्लियर एनर्जी समिट 2024, ठीक है, ये चीज आयोजित हुआ। क्यों आयोजित हुआ था? हेड किसने किया? ब्रुसेल्स के पीएम ने, मतलब ये अध्यक्षता की है ब्रुसेल्स के पीएम ने इसकी अध्यक्षता की, और आईईएई इसके जो अध्यक्ष हैं इन्होंने भी इसकी अध्यक्षता की, इन दोनों ने अध्यक्षता की। क्यों हुई है? यूक्रेन और रशिया के मध्य चल रहा है युद्ध, ठीक है। यूक्रेन का एक पावर न्यूक्लियर पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट है, यहाँ पर रशिया कभी भी अटैक कर सकता है। तो ये अगर अटैक हो गया तो काफ़ी दिक्कतें भी हो सकती है, क्योंकि न्यूक्लियर है वो काफ़ी सेफ एनर्जी माना जाता है, इस पर अटैक हो गया तो इसकी जो बाहर जो होती है ना वो किरणें वगैरह बाहर आने से काफ़ी नुकसान हो सकता है, क्योंकि ये अगर वैसे हो जाता है तो नुकसान भी कर सकता है। तो इस वजह से ये किया जा रहा है कि इस प्रकार की न्यूक्लियर एनर्जी है वो काफ़ी सेफ यूज होना चाहिए। इसके बैकग्राउंड के बारे में बात करें, इसे क्यों अपनाया गया है, जो अब न्यूक्लियर समिट के बारे में बात करें तो न्यूक्लियर समिट की यानी परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन है, इसके बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो इसकी शुरुआत हुई थी, देखो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी की अट्ठाईस यानी अट्ठाईसवीं बैठक कहाँ हुई थी? ये हुई थी यूएई दुबई में आयोजित हुई थी। ये दुबई में आयोजित हुई थी, तब एक डिसीजन लिया गया था कि ये जो न्यूक्लियर एनर्जी है ना ये काफ़ी सेफ है, इसमें कार्बन की फुटप्रिंट भी काफ़ी कम है, कार्बन फुटप्रिंट इसमें काफ़ी कम है, तो इसे अपना लिया जाना चाहिए। इन्होंने एक टारगेट रखा 2050 तक अभी जितना ही न्यूक्लियर एनर्जी का यूज होता है ना, उससे तीन गुना ज़्यादा यूज होना चाहिए। अभी जितना न्यूक्लियर एनर्जी, एनर्जी जनरेट की जाती है उसका तीन गुना ज़्यादा एनर्जी जनरेट की जानी चाहिए, ये टारगेट रखा गया था। इस पर काम भी स्टार्ट हो गया, इसलिए इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन की। ठीक है जी, अब हमने देख लिया ये न्यूक्लियर पावर प्लांट है, इसका नाम याद रखना जापोरिया परमाणु परमाणु, ये कहाँ पर है? जापोरिया, ये यूक्रेन में। यूपीएससी ऑलरेडी इस पे क्वेश्चन पूछ चुकी है, अलग अलग जो पावर प्लांट है तो कहाँ पर होते हैं, तो ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुकी है। तो आप ये जापोरिया परमाणु परमाणु ये कहाँ पर है, इसके नाम याद रखना, इसके लोकेशन याद रखना। ये एक यूक्रेन का पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट। अब ये तो न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में देख लिया, अब हम बात देख लेते हैं इस एनर्जी के बारे में। परमाणु ऊर्जा उत्पाद की बात करें या न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में बात करें, सबसे पहले न्यूक्लियर एनर्जी बनती कैसे है? न्यूक्लियर यानी परमाणु होते हैं ना, उनका विखंडन होता है, उनके जो होता है ना उनमें एक्टिविटी करवाई जाती है, उनमें रिएक्शन करवाई जाती है, उसके थ्रू परमाणु एनर्जी बनती है। मतलब परमाणु एनर्जी कैसे बनती है, परमाणु ऊर्जा कैसे बनती है, जो भी परमाणु होते हैं उनके मध्य प्रतिक्रिया करवाई जाती है, रिएक्शंस करवाई जाती है, रिएक्शन के थ्रू परमाणु ऊर्जा बनती है। तो पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा कि बनती कैसे। अब बनती तो हमें पता चल गया कैसे इनके बीच में रिएक्शन करवाया जाता है। बेनिफिट क्या है, इसके लाभ क्या है, लाभ के बारे में बात करें तो परमाणु ऊर्जा काफी सेफ है। कैसे सेफ है? इसमें कार्बन का जो फुटप्रिंट होता है सी ओ टू काफी कम होता है। अगर हम अन्य जो भी नवीनीकरण ऊर्जा बात करें, नवीनीकरणीय ऊर्जा या फिर रिन्यूएबल एनर्जी बात करें, रिन्यूएबल एनर्जी की बात करें तो उसमें जो परमाणु ऊर्जा है, न्यूक्लियर एनर्जी है, वो सबसे सेफ है। उसमें सबसे कम सी ओ टू का उत्सर्जन होता है, सबसे कम सी ओ टू का एमिशन होता है। बाकी जो भी कौन सी हाइड्रो इलेक्ट्रिक है या फिर सोलर प्लांट है, उनमें इसकी तुलना में ज़्यादा कार्बन का उत्सर्जन होता है, चार गुना ज़्यादा कार्बन का उत्सर्जन होता है। तो इसलिए ये जो रिन्यूएबल एनर्जी होती है उसमें सबसे सेफेस्ट एनर्जी है वो परमाणु ऊर्जा है। पहला इसका लाभ है, इसमें कार्बन का उत्सर्जन कम होता है। दूसरा, ये बारहमासी है। बारहमासी मतलब ट्वेंटी फोर बाई सेवन इसका एक्सेस मिलेगा। ऐसा नहीं है कि मौसम चेंज हुआ, जैसे कि रात हुई सोलर प्लांट काम नहीं करेंगे, विंड नहीं है तो ये जो पवन चक्की वगैरह होती है, ठीक है, विंड एनर्जी वो नहीं मिलेगी, पानी की दिक्कत आ गई तो हाइड्रो पावर प्लांट काम नहीं करेंगे। बट ये जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये चौबीस ट्वेंटी फोर बाई सेवन आपको एक्सेस देखने को मिलेगा, अनइंटरप्टेड चलते हैं, तो इसके लाभ ज़्यादा है कि ये तो चौबीस घंटे देखने को मिलती है, कोई दिक्कत नहीं आती, बारह मासी होती है, सी ओ टू का एमिशन कम होता है। तो ये सारे फायदे हैं न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में। ये देखो इसका परमाणु संलयन वगैरह होता है, कार्बन का उत्सर्जन कम होता है, इसमें निर्बाध रूप से देखने को मिलती है, बारह मासी होती है। इंग्लिश में भी इंग्लिश मीडियम वाले देख लो, ये पेरेनियल अवेलेबिलिटी है और इसमें कार्बन फुटप्रिंट बहुत कम देखने को मिलता है, तो ये सारे इसके बेनिफिट भी है। अब हम बात कर लेते हैं इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के बारे में। देखो परमाणु ऊर्जा एजेंसी के बारे में बात करें तो ये है ना इंटरनेशनल कोऑपरेशन के लिए, परमाणु के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय कोऑपरेशन एंड सहयोग बढ़ाने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में 1957 में की गई थी। हेडक्वार्टर मुख्यालय कहाँ है इसका? वियना ऑस्ट्रेलिया में इसका मुख्यालय। शांति के लिए कहता है, परमाणु का शांतिपूर्ण उपयोग होना चाहिए, इसके लिए ये काम करता है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 के बारे में। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है हमारा कैपेटिव एलिफेंट यानी कि बंदी हाथी के बारे में। सबसे पहले न्यूज़ में क्यों है, इन पे आनुवांशिक प्रोफाइल की जा रही है यानी कि जेनेटिक प्रोफाइलिंग की जा रही है, इसलिए न्यूज़ में देख लेते हैं क्या मुद्दा है। बंदी हाथी जिसे कैपेटिव एलिफेंट भी कहा जाता है। कैपेटिव एलिफेंट क्या होता है? सबसे पहले ये होता क्या है, कैपेटिव एलिफेंट किसे कहा जाता है? ऐसे हाथी जिन्हें पालतू बनाया जाता है यानी पाला जाता है यानी डोमेस्टिक किया जाता है। आपने देखा होगा जू में गए होंगे आप या शादी वगैरह में हाथियों पे डांस वगैरह किए जाते हैं। ये क्यों किए जाते हैं? क्योंकि इनको पालतू बनाया जाता है। पालतू बनाने के लिए इसमें ट्रेन किया जाता है, कुछ ट्रेनिंग वगैरह भी दी जाती है, तभी इनको पालतू बनेंगे, नहीं तो ये नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो इनको ट्रेन किया जाता है। ट्रेन करने से क्या इनमें कुछ चेंजेज आ जाते हैं। अब अभी इन पे क्या किया जा रहा है, अभी इन पे किया जा रहा है डीएनए प्रोफाइलिंग की जा रही है, इसकी जेनेटिक प्रोफाइलिंग की जा रही है। ये क्यों की जाएगी? Because कि अभी है ना केरल में काफ़ी ज़्यादा जो इनकी संख्या थी उनमें कमी देखने को मिल रही है, काफ़ी ज़्यादा जो कैपेटिव एलिफेंट थी या बंदी आती थी उनकी मृत्यु देखने को मिल रही है, इसलिए इन पे जेनेटिक प्रोफाइलिंग की जा रही है। क्या किया जाएगा, ये जो हाथी होते हैं ना, एक इनकी हाइट कितनी है, कहाँ पर ये बैठते हैं, कहाँ पर आते हैं, कहाँ पर जाते हैं, इनकी सबकी प्रोफाइलिंग तैयार की, इनकी इमेज ली जाएगी, इनकी हाइट को ट्रैक किया जाएगा, इनके खान पान को ट्रैक किया जाएगा, इनकी जेनेटिक प्रोफाइल कैसे, उनको सबको ट्रैक किया जाएगा। ये एक सारा है ना मुद्दा, उनको डेटाबेस में रखा जाएगा, एक डेटाबेस बनाया जाएगा, उसमें रखा जाएगा, बाद में पता किया जाएगा किस प्रकार से ये काम कर रहे हैं। ठीक है, ये पूरा यहाँ से तय होगा। इसका बेनिफिट क्या होगा? बेनिफिट ये क्या हो जाएगा कि एलिफेंट कहाँ जा रहे हैं, इनकी मृत्यु हो रही तो क्यों हो रही है मृत्यु, उनकी संख्या कम हो रही तो क्यों कम हो रही है, क्या इसमें दिक्कतें आ रही है, क्या समाधान किया जा सकता है, ये सारा चीज़ें किए जाएंगे आनुवंशिक प्रोफाइलिंग के थ्रू, क्योंकि डेटाबेस होगा, ये पूरा डेटाबेस है पूरे देश में अवेलेबल होगा, इसका एक्सेस है पूरे देश को होगा, तो इसकी बेनिफिट भी देखने को मिल जाता है। तो ये हमने देख लिया। और कौन प्रोफाइलिंग करेगा, तो केरल के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उनके द्वारा ये किया जाएगा। अब हम ये प्रोफाइलिंग की बात करें, जेनेटिक प्रोफाइलिंग क्या होता है, मतलब जीन प्रोफाइलिंग होता है, होता क्या है? हर इंसान है, हर ह्यूमन बीइंग की बात करो या कोई भी प्राणी के बारे में बात करो, उनका एक अलग डीएनए होता है, इनका अलग डीएनए होता है, तो उनका डीएनए का सीक्वेंस भी एक अलग होता है। आपने देखा होगा, पढ़ा भी होगा, ऐसे अलग अलग प्रकार के डीएनए सीक्वेंस होते हैं। इन डीएनए सीक्वेंस से क्या किया जाता है कि अलग अलग इंसान का जीन किस प्रकार की उसकी प्रोफाइल बनाई जाती है कि आपका जीन किस प्रकार का है। इससे क्या पता चलता है, उसकी पेरेंट्स की हिस्ट्री पता चलती है, इनका पेरेंटल हिस्ट्री कैसी है, इनमें बीमारी है तो क्या बीमारी है, ठीक है, ये सारा ट्रैक किया जाता है। आपने देखा होगा मूवी वगैरह में कि जीन के थ्रू किसी इंसान की पहचान डीएनए के थ्रू, डीएनए प्रोफाइलिंग के थ्रू किसी इंसान ने कोई अपराध वगैरह किया है तो वो भी पहचान की जाए। सीआईडी वगैरह में आपने देखा होगा कि अपराध की भी पहचान की जाती है, कौन सा अपराध किया है, किसने किया है, तो वो सारा डीएनए प्रोफाइल से संभव हो चुका है। क्योंकि डीएनए से पता चलता है कि इंसान का डीएनए किसका है, क्योंकि सबका अलग डीएनए। तो ये किससे होता है? ये डीएनए प्रोफाइलिंग के थ्रू होता है। सेम किया जाएगा हाथियों के साथ में कि वो अगर उनका डीएनए अलग है तो पता किया जाएगा किस हाथी का किस प्रकार का है, तो सब अलग अलग प्राणियों में किया जाता है। ये काफ़ी राज्यों में ऑलरेडी हो चुका है, अभी केरल में हो रहा है। तो ये डीएनए प्रोफाइलिंग सबका अलग अलग होता है, इसके थ्रू पता लगाया जाएगा कि तकनीकों में किस प्रकार का इसका यूज होता है। इसे शॉर्ट टाइम रिपोर्ट भी कहा जाता है, जिससे क्या होता है, रिपीट भी पता लगता है कि डीएनए किस प्रकार का है। इसमें अलग अलग प्रकार की संरचनाएं होती है, ये सारा हमने देख लिया है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था डीएनए प्रोफाइलिंग और कैपेटिव एलिफेंट से संबंधित। बस कैपेटिव एलिफेंट का पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो साठ से ज़्यादा जो प्रोडक्ट है उनको जीआई टैग मिला है। अलग अलग राज्यों के साठ से ज़्यादा प्रोडक्ट है प्रोडक्ट है उनको जीआई टैग मिला है। तो क्या देखो, साठ के नाम आपको याद रहने नहीं है, इसलिए कोशिश ही नहीं करनी कि साठ प्रोडक्ट कौन कौन से हैं। आपको क्या करना है, जो भी न्यूज़ न्यूज़ में प्रोडक्ट आ रहा है धीरे धीरे उनको रिपीट करोगे तो आपको नाम याद हो जाएगा। बाकी तो देखो साल में है ना दो सौ से तीन सौ प्रोडक्ट को मिलेगा, कितनों के नाम याद रखोगे, नाम ऐसे याद रहेंगे नहीं। जो न्यूज़ में आए, जो महत्वपूर्ण लगे उसका नाम याद रख लेना है। तो हमें क्या करेंगे, हम अभी जो न्यूज़ में आए ना उनको देख लेंगे। जैसे कि एक माताबारी पेरा है, ये न्यूज़ में आया है। माता पेरे पेरा पे सबसे पहले कहाँ का है? माताबारी पेरा है त्रिपुरा का। चीज़ें क्या याद रखनी जीआई टैग से संबंधित। एक तो कोई भी प्रोडक्ट है कहाँ का है, मतलब उसकी लोकेशन पता होनी चाहिए। प्रोडक्ट क्या है, मतलब ये पेड़ है तो ये तो पता है ही आपको, ये तो पेड़ आपको पता ही है, तो और भी कोई चीज़ आ रही तो वो चीज़ है क्या, कहाँ की है और क्या है। तो माताबारी पेड़ा कहाँ का है? माताबारी पेड़ा है वो त्रिपुरा का है। प्रसिद्ध क्यों है कि इसका काफ़ी स्वादिष्ट होता है, खाने में काफ़ी अच्छा लगता है, इसलिए फेमस है। ये डोमेस्टिकली बनाया जाता है और इसको जो मंदिर है त्रिपुरा का, त्रिपुरी माता का मंदिर है, त्रिपुरी शिव मंदिर, वहाँ पर ये काफ़ी फेमस है। एज ए प्रसाद दिया जाता है, जो प्रसाद दी जाती है उसके रूप में इसे दिया जाता है। तो ये माताबारी पेड़ा है। उसके बाद में बात करते हैं पचरा। अब ये मैं बता रहा था ना कि क्या क्या चीज़ें पता नहीं, तो पचरा है क्या आपको अगर दे दिया जाएगा। हाल ही में एक प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला है जिसका नाम है पचरा, तो पचरा है क्या ऐसे पूछ लिया जाएगा। पचरा एक कपड़ा है, एक परिधान है जो त्रिपुरा में बनाया जाता है। त्रिपुरा के जो ट्राइबल्स लोग हैं, ठीक है, वहाँ के जो जनजातीय लोग हैं वो इसे बनाते हैं, जो बुनकर हैं वो इसे बनाते हैं। इनकी संख्या बहुत कम बची है और इसे औद्योगिक रूप से बनाया जाता है, मतलब इंडस्ट्री हाथ से बुनकर इसे बनाया जाता है। और ये है ना कहाँ पर बनाया जाता है, त्रिपुरा में। तो इसमें क्या चीज़ याद रखना, पचरा कहाँ पर बनाया जाता है, त्रिपुरा में बनाया जाता है। पहली चीज़ है क्या, एक कपड़ा है, एक परिधान है जो कि ट्राइबल ग्रुप के द्वारा बनाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए पचरा के बारे में। दो चीज़ देखी हमने, एक तो देखा है पचरा जो कि कपड़ा है, कहाँ का, त्रिपुरा के ट्राइबल्स ग्रुप के द्वारा बनाया जाता है। दूसरा माताबारी पेड़ा, ये भी त्रिपुरा का है, ठीक है, एक पेड़ा प्रसाद के रूप में दिया जाता है। ये कुछ क्वेश्चन है, इसे जरूर देख लेना।
और जो भी पी वाई क्यूज है उसे भी जरूर देख लेना, क्योंकि पी वाई क्यूज देखने से आपको पता चल जाता है किस प्रकार के क्वेश्चन है वो यूपीएससी पूछ रहा है। ठीक है, राम इसने वाइकोम सत्याग्रह के बारे में हमने देख ही लिया है, एक बार फिर से पढ़ सकते हो आप। उसके बाद में कुछ और क्वेश्चन दे रखे, क्वेश्चन को आप अच्छे से देखोगे तो आपका एनालिसिस पूरा हो जाएगा, इस पूरी पीडीएफ में सबको आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल, लास्ट आर्टिकल है, ललित कला अकादमी से संबंधित। ललित कला अकादमी न्यूज़ में क्यों है, हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। इसका जो उद्घाटन यानी कि इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन फिफ्टी फोर, उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई थी। उस टाइम के जो एजुकेशन मिनिस्टर थे मौलाना अब्दुल कलाम जी, उन्होंने की थी, नई दिल्ली में से आयोजित किया गया था। इसका जो उद्देश्य क्या होता है, इसका एम होता है ललित कला। ललित कला मतलब जो ऐसी कला होती है काफ़ी जो स्पेसिफिक हो, फाइन आर्ट हो, मतलब बहुत अच्छी आर्ट हो, उसको प्रमोट करने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी। ये कला से संबंधित है। इसे सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 का, 1860 का सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट, सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम है, उसके तहत पंजीकृत किया गया है। कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है, यानी स्वायत्त संस्था है, बिल्कुल इंडिपेंडेंट रूप से काम करता है। जो कल्चरल मिनिस्ट्री है ना, सांस्कृतिक मंत्रालय, उसके तहत ये आता है। और काम काम क्या करता है, काम वही उनको प्रमोट करने का काम करता है, जो भी हमारे कला वगैरह होती है उनको प्रमोट करने का काम करता है। हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में, कुछ इसके रीजनल यानी क्षेत्रीय भी हेडक्वार्टर भी है जो यहाँ पर स्थित है। सारे आपको नाम याद रखने की जरूरत नहीं, हेडक्वार्टर दिल्ली में इतना पता होना चाहिए। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल होगा ललित कला से संबंधित। ये क्वेश्चन दे रखा है, इसका ये आंसर भी, ये भी देख लेना। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.